हो गई है पीर पर्वत सी पिघलनी चाहिए, हो गई है पीर पर्वत सी पिघलनी चाहिए, अब हिमालय से कोई गंगा निकलनी चाहिए, गंगा निकलनी चाहिए। प्यारे बच्चों, सुप्रभात। आज हम हिंदी भाषा के महत्व संबंधी सूक्ति प्रस्तुत करने जा रहे हैं, जो विद्वानों के द्वारा हिंदी भाषा की महत्ता और गुण एवं विशेषताओं को प्रतिपादित करती हैं। ये सूक्तियाँ हिंदी भाषा की। केंद्रीय विद्यालय मुजफ्फरनगर, हिंदी पखवाड़ा कार्यक्रम अंतर्गत। तो लीजिए प्रस्तुत हैं हिंदी भाषा के महत्व संबंधी सूक्तियाँ। राष्ट्रीय व्यवहार में हिंदी को काम में लाना देश की एकता और उन्नति के लिए आवश्यक है, महात्मा गांधी जी ने कहा है बच्चों। आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने क्या कहा है हिंदी भाषा के बारे में? भाषा की सरलता, सहजता और शालीनता अभिव्यक्ति को सार्थकता प्रदान करती है। हिंदी ने इन पहलुओं को खूबसूरती से समाहित किया है। बहुत सुंदर विचार प्रधानमंत्री जी का। हमारे जो गृह मंत्री अमित शाह जी, इन्होंने क्या कहा हिंदी के बारे में? भारतीय सभ्यता की अविरल धारा प्रमुख रूप से हिंदी भाषा से ही जीवंत तथा सुरक्षित रह पाई है। मदन मोहन मालवीय जी का विचार है, हिंदी भाषा एक ऐसी सार्वजनिक भाषा है जिसे बिना भेदभाव प्रत्येक भारतीय ग्रहण कर सकता है। खूबसूरत विचार। छायावादी कवि सुमित्रानंदन पंत कहते हैं, हिंदी हमारे राष्ट्र की अभिव्यक्ति का सरलतम स्रोत है। डॉक्टर संपूर्णानंद कहते हैं, हिंदी राष्ट्रीय एकता का प्रतीक है। हिंदी वह भाषा है जो भारत को एकता के सूत्र में बांधे हुए है। पुरुषोत्तम दास टंडन जी क्या कहते हैं हिंदी भाषा के बारे में? हिंदी राष्ट्रीयता के मूल को सींचती है और उसे दृढ़ करती है, मजबूत करती है। रविन्द्रनाथ ठाकुर कहते हैं, भारतीय भाषाएं नदियां हैं और हिंदी महानदी। मौलाना हसरत मोहानी जी कहते हैं, हिंदी जैसी सरल भाषा दूसरी नहीं है। यानी दुनिया की समस्त भाषाओं में हिंदी सरल से सरल भाषा है, आसान भाषा है। इसको सीखना, बोलना, पढ़ना, लिखना। स्वामी दयानंद सरस्वती जी क्या कहते हैं हिंदी के बारे में? हिंदी द्वारा सारे भारत को एक सूत्र में प्रयोगा जा सकता है। यानी हिंदी ही वह भाषा है जो पूरे भारतवर्ष को एकता के सूत्र में बांध सकती है, ऐसा स्वामी दयानंद सरस्वती जी का विचार था।
जस्टिस कृष्ण स्वामी अय्यर जी ने क्या कहा था बच्चों? समस्त भारतीय भाषाओं के लिए यदि कोई एक लिपि आवश्यक हो तो वह देवनागरी ही हो सकती है। यानी हिंदी भाषा की लिपि देवनागरी है, जो काफ़ी वैज्ञानिक और सुंदर है। पीर मोहम्मद मूनिस कहते हैं, वही भाषा जीवित और जागृत रह सकती है जो जनता का ठीक ठीक प्रतिनिधित्व कर सके, और हिंदी इसमें समर्थ है। सुंदर विचार। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो हमारे प्रथम राष्ट्रपति थे, इन्होंने क्या कहा था हिंदी के बारे में? हिंदी चिरकाल से ऐसी भाषा रही है जिसने मात्र विदेशी होने के कारण किसी शब्द का बहिष्कार नहीं किया। हिंदी में दूसरे देशों की अन्य भाषाओं के शब्द भी मिल जाते हैं बच्चों। तो हिंदी एक सरल और सुंदर भाषा है। महावीर प्रसाद द्विवेदी जो हिंदी साहित्यकार रहे हैं, इनका मानना है आप जिस तरह बोलते हैं, बातचीत करते हैं, उसी तरह लिखा भी कीजिए। भाषा बनावटी नहीं होनी चाहिए, भाषा में बनावटीपन नहीं होना चाहिए। आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी जी का विचार। रविशंकर शुक्ल कहते हैं, देवनागरी ध्वनि शास्त्र की दृष्टि से अत्यंत वैज्ञानिक लिपि है। रविशंकर शुक्ल जी का विचार है। मेरे सीने में नहीं तो तेरे सीने में सही, हो कहीं भी आग, लेकिन आग जलनी चाहिए, आग जलनी चाहिए। मेरा मकसद सिर्फ हंगामा खड़ा करना मेरा मकसद नहीं, मेरा मकसद है कि सूरत बदलनी चाहिए, ये सूरत बदलनी चाहिए। धन्यवाद बच्चों।